Dear student, अब हम अगला question शुरू करने जा रहे हैं, 1E, चलिए screen पे question आपके दिया ही हुआ है, आप पढ़ लीचिए, So, our company has current assets of 126 and current ratio is 3 to 2, inventory 2000 है, find out liquid ratio, देखो बच्चे, ऐसा है कि question में आपको क्या given है current ratio, पहले आप इसको लिखें, current ratio बराबर है किसके current assets, divided by current liabilities, ये इसका formula है, अब आप क्या करो, इसमें value fill up करो, क्या question में आपको current ratio दिया है, yes, तो हमेशा ratio का एक असूल रहा है, 3 में से 2 चीज़ें आपको देंगे, examiner कोई एक चीज़ हाइड करेगा, जिसे आपने locate करने, आप question में current ratio दिया है, 3 is to 2, current ratio यानी ये, इसकी value है 3 by 2, is equal to क्या लिखना हमने current asset, जो question में given है, 1,26,000, divide किस से करेंगे आप current liabilities है, अब आप देखो, आपके सामने current ratio भी है, और current asset भी है, तीन में से दो चीज़ें आपको दिया है, तो तीसरी find dot हो जाएगी, तो आप क्या करें, current reliability को उपर ले जाए, और 3 by 2 को नीचे लाए, जब 3 by 2 नीचे आएगा, तो ये क्या होगा, reverse, तो इसका मतलब हम ये लिखेंगे, current liability is equal to, 1,26,000, इसको मैं उपर ले गया, इसको मैं नीचे ले क्या होगा, तो upon क्या होगा, ये होज़ेगा, 2 upon 3, reverse होज़ेगा, match की property है, इस तरह से हमारे पास, current liability कितनी आगी, 84,000, I hope ये clear हो गया, लेकिन question में आप से क्या मांगा गया है, गौर से देखे, question में क्या लिखा हुआ है, find out, liquid ratio, तो अब liquid ratio का formula लिखे, liquid ratio बराबर होता है, आपके liquid assets, upon current liability, अब इसमें आपने value फिल करनी है, तो क्या liquid asset आपको directly available है, no, तो हम find out करेंगे, क्योंकि कैसे निकालते हैं liquid asset, वो हमने पिछले सम में भी देखा था, liquid asset is equal to current assets, अब current asset में से आप क्या-क्या minus करेंगे, आपके sendment में हमने formula दिया हुआ, आप देख सकते हैं, minus करेंगे inventory, prepared expense and advanced tax, तो यहाँ पर हमारे पास क्या दिया हुआ है, सिर्फ inventory दिया हुआ है, तो हम inventory को क्या करेंगे, minus, so current asset मेरे पास है, question में, 1,26,000 minus, 2,000 आपकी inventory है, तो result आगया आपका 1,24,000, value put करें, 1,24,000 upon 84,000, तो इसको आप solve कर लेजिए, 4 common आजाता है, दोनों में, यह आजेगा आपका, 31 is to 21, थोड़ा सो और भी reduce कर सकते हैं, हाल फिलाल, अमने सीधा-सीधा result निकाल दिया, I hope आपको यह clear हो गया होगा, चलिए, अब आपके doubt का एक नया वीडियो में बना के आपको जल्दी पहुंचा आता हूँ, थैंक यह वर्य मजच!